पाली भासा के अंदर जो सोले जन्पत आते हैं सोले जिले आते हैं उनमें जिले का नाम है कुरू और कुरू जो छこちら है वो दिली और डिली से जो नोर्थ में उपचलता है हरियाना पंजाब ये सारा कुरू छ here में आता है कुरू छेत्र को कुरू खेत्र बोलते हैं कुरू छेत्र नामका एक जगे बनी है जो बाद में बनी है कुरू छेत्र जो बोलते हैं हर्याने के अंदर ये बहुत बाद में सब्दाया है क्योंकि पाली के अंदर छेत्र नहीं होता सब्द खेत्र होता है यानि कुरू का खेत मगर कुरू तो पूरा प्रदेश था पूरे प्रदेश को कुरू खेत बोला करते थे यानि कुरू खेत या आज का कुरू खेत पूरा पूरा ये जन्पत जिला रहा है एक शहर नहीं है जो नया बसा है कुरू खेत जो भारत के अंदर है हरियाने के अंदर, उसके पीछे एक मेन शहर है, पुराना शहर है, उसको थने सर बोलते हैं, थने सर का मतलब है थेराओं का सर, यानि जहां थेरा ही चारतर रह रहते थे, थेरा ही थेरा होते थे, इसको स्री भी बोलते हैं, थेरा स्री, स्री माने मुख्य और हैड होता है, और 13 वादि बोलते हैं इस्तर वादि बोलते हैं या उनको उसी तरह का जो original गुद्धिष्ट की जो इससक प्रट्टिस करते हैं उसको बोला जाता है तो हरियाना नाम कैसे पढ़ा सिक्वादि इसका नाम है अरियान अरिययान अरिय अमाने जो होता है वो होता है अच्छा अरिये सच्च आपने पढ़ा होगा अरिये माने स्रेश्ट यानि अच्छे सच तो ऐसे ही अरिये यान यान माने होता है रास्था यानि कि अरिये सच्चा स्रेश्थ रास्था तो कमास पूर जो जगे रही है पूरे पूरे इसमें कुरू प्रदेश के अंदर या कुरू देश के अंदर वो बहुत कमाल की रही है कमास उसका एक सुत है भगवान बुद्र ने दिया है जिसमें ये बताया था के कुरू पदेश के लोग या जो कुरू छित के लोग हैं, कुरू जनपत के लोग हैं, वो पाच सीलों का पालन बहुत पहले से करते आ रहे हैं, इसलिए उनको निबान पराप करने के लिए, उनको अमरत पराप करने के लिए, या अमरत पराप करने के लिए, या अमरत चखन होने का उन्होंने ग्यान दिया जिसको महा सती पर्थान भी बोलते हैं और जिसको सती पर्थान सुति भी बोलते हैं कमासपुर के अंदर विपसना सेंटर बना हुआ है, तीन विपसना सेंटर और भी हैं, जो एक सोना के अंदर है, एक कंडाल में है और एक रहो तक के अंदर है, ने सर जो था वो बहुत पिर्मुख जगे थी, आप कुरूप छेत यूनिवस्टी में जाएंगे तो आपको वहा सरोबर आटमेटिक बन गया, क्योंकि महाँ प्राकरती कोई सरोबर तो है नहीं, इसलिए वो अगर आईएसाई का महाँ बूर्ड लगा हुआ है, अगर उसको उत्खरन करेगी या खो देगी, तो नीचे पूरा-पूरा एक सिटी आपको दबावास में मिलेगा, इसके यानि कि यम्ना नगर में चनेटी का स्थूप, मैं 2006 में वहाँ गया था, और 2006 की ये सारी जो पिच्चर है, फोटो हैं, जो आप लगाता देख रहे हैं, और ये सारी, क्योंकि उत समय ये स्थूप जो था, बहुत ऐसे ही कच्चा पड़ा हुआ था, इसका साइज लगबद आठ मीटर इसकी उचाई ज्यादा है, और 20 मीटर इसका डाया है, यानि ये 20 मीटर चोड़ा है और 8 मीटर से ये उपर रहा है, इसके जो इट का साइज है, वो 30 बाई 30 बाई 7 सेंटी मीटर का है, या 30 बाई 15 बाई 7 सेंटी मीटर का है, यानि कि 30 सेंटी मीटर चोड़ी है, और 30 cm लंबी है और 7 cm मोटी है जो इंटे है जो चित्र में आप देख रहे हो और साथ ही इसमें जो कमल है जो कमल भगवान बुद्ध के जनुम का प्रतीक है तो कमल की जितनी भी इसमें नकासिय पत्थों पर वो यहां टुकड़ों में क्योंकि उसमें हमने फूटोग्राफिक की थी तो यहां दिखाई दे रही है यह जो स्तूफ है बता जाता है कि आसोप के समय का यह स्तूफ है और यह स्तूफ के अंदर भगवान बुद्ध के नखोन या बाल कुछ रहे होंगे क्योंकि जितने भी स्टूफ हैं या इनको बोले हैं चैते बोलते हैं संस्काइट भासा में या इनको बोलते हैं चैतिया चैतिया मतलब होता है जहां जो गब होता है यानि कि जो गर्ब होता है चैतिया गर्ब जिसके अंदर कोई नब नब डिबी में या पत्थर में सामान रखा जाता है तो इसको चैती है धातु गप बोलते हैं धातु जो बोलते हैं वो बोलते हैं अस्थी को या अफसेस को यानि किसी ऐसे बुद्ध के जितने भी अस्थी या अफसेस हैं उनको हम धातु के नाम से पाली में बोलते हैं तो जो चैती है इसी से ये सब डबलब हुआ जिसको चेत्ती का मतलब है समझाता है और चेत्ती होते होते चेत्ती हुआ फिर चेत्ती हुआ फिर चनेती हुआ फिर चनेती हुआ फिर चनेती हुआ यानि जो सब्द आज का चनेती है बेसिकली ये चेत्ती से या चेत्ती से बना है बुद्ध के इसमें अफसेस हैं धातू हैं अब हैं या नहीं कह नहीं सकते क्योंकि ये गड़ा जो आप इसमें पिच्चा में देख रहे हैं इसमें कुटा भी बैठा हुआ है गड़ा भी है हमने यहां उस समय जो देखा था हरियाना के अंदर जो धम है यानि हरियाना का मतलब है अरियाना अरिये मने स्रिष्ट हो गया यान मने रास्था हो गया तो उससे हरियाना बना हुआ है हरियाना के अंदर या अरियाना के अंदर या अरियाना के अंदर जो अरियाना का मार्ग है स्रिष्ट मार गया उसके अंदर जो जगे है वहां बहुत सारे भगवान बुद्ध के धम के चिंद बिखरे पड़े हैं दिरे दिरे सारे सारे आ रहे हैं जगे जगे जैसे टोपरा के अंदर एक बहुत बड़ा धम चक्र बना है अब धम लोग जागने लगे हैं हरियाना के में जो भासा है और पाली भासा है बहुत मैच करती है और बहुत ज़्यादा मिलती है क्योंकि इड़े का जो यूज है हरियाना में जो यूज है याना में जो यूज यूज होता है और ये पाली के अंदर ही बहुत ज़्यादा इस्तमाल होता है उपियोग होता है आप किसी की संडे संडे को यम्ना नगर आके इस चैते को देख सकते हैं फोटो में हम यहाँ आपको दिखा रहे हैं धन्यवाद अधन्षर्णन गच्छामे धन्वन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे अधन्षर्णन गच्छामे धन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे संगन्षर्णन गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे संगन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे संगन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे संगन शरनं गच्छामे संगन शरनं गच्छामे दाम्मन शरनं गच्छामे संघंशरनंग गच्छामे बुतंशरनंग गच्छामे बुतंशरनंग गच्छामे बुतंशरनंग गच्छामे संघंशरनंग गच्छामे बुतंशरनंग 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 गच्छामे गर्चाने संदंशेरनंग